Hello everyone, welcome back to the Vedic Academy. Last class में हमने दिल्ली सल्तनत को कंप्लीट किया था, तो इस क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे mughal empire और इस video में हम लोग पढ़ेंगे पार्ट वन में इंट्रोडक्शन ऑफ Babur's rule. तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं।
The Vedic Academy.
Chapter शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस video के नीचे जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमें काफ़ी सपोर्ट मिलता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं mughal empire को। तो mughal empire अगर मैं बात करूँ गवर्नमेंट एग्जाम के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ही इम्पोर्टेंट ये चैप्टर है, क्योंकि इससे काफ़ी क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं, चाहे वो रूलर्स के बारे में हो या फिर यहाँ के आर्किटेक्चर या लिटरेचर के बारे में। तो सबसे पहले दे, देखते हैं कि ये किस पीरियड में एग्जिस्ट करता था। तो एग्जिस्ट करता था फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स ए डी से लेकर एटीन फिफ्टी सेवन तक, लेकिन बीच में एक छोटे से टाइम पीरियड फिफ्टीन फोर्टी से फिफ्टीन फिफ्टी फाइव जो पंद्रह साल का ड्यूरेशन है, इसमें ये एग्जिस्ट नहीं करता था। तो ऐसा क्यों था ये हम बाद में देखेंगे। तो इससे पहले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि लोधी डायनेस्टी एग्जिस्ट करती थी और उसे ख़त्म करके मुगल डायनेस्टी ने अपने आप को एस्टैब्लिश किया था। और ये क्यों हुआ था? ये फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के कारण हुआ था फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स ए डी में। ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। और इसी के बाद से मुगल रूल एस्टैब्लिश हो गया था और ख़त्म हुआ था जाके कब? अठारह सौ सत्तावन में। यानी अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ था? फर्स्ट रिवोल्ट हुआ था ऑफ इंडिपेंडेंस या फिर सिपाही म्यूटनी जिसे कहा जाता है, और उसके बाद से मुगल को रेड फोर्ट छोड़ना पड़ा था, ठीक है, और क्राउन का रूल आ गया था इंडिया में। तो चलिए mughal empire को हम लोग तीन पार्ट में पढ़ सकते हैं, देखते हैं कौन से वो तीन पार्ट है। तो सबसे पहला पार्ट होगा मुगल रूलर्स वन। तो मुगल रूलर्स वन में आएंगे हम लोग babur को पढ़ेंगे और फिर पढ़ेंगे humayun के बारे में। और उसके बाद एक छोटा सा गैप आ जाता है जो मैंने बताया पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पचपन के बीच, और वो आ जाता है अफगान रूल, जिसमें शेर शाह सूरी ने humayun को डिफीट करके अफगान रूल को एस्टैब्लिश किया था, ठीक है। तो इसलिए मैंने मुगल रूलर्स को दो पार्ट में बांटा है, मुगल रूलर्स वन जो अफगान रूल के पहले होगा यानी babur और humayun, और सेकंड पार्ट में होगा मुगल रूलर्स टू, ठीक है। तो अफगान रूल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि mughal empire, ठीक है। तो मुगल रूलर्स टू में कौन कौन आएंगे हम लोग देख लेते हैं। तो मुगल रूलर्स टू में आएंगे सबसे पहले akbar, और फिर आएंगे उनके बेटे jahangir, then आएंगे शाहजहां, एंड फाइनली आएंगे aurangzeb, ठीक है। इसके बाद कुछ लेटर मुगल्स आएंगे जो कि वीक मुगल्स होंगे, और फाइनली एटीन फिफ्टी सेवन में मुगल्स का डायनेस्टी का एंड हो जाएगा। इसके अलावा जो थर्ड पार्ट होगा उसमें हम लोग पढ़ेंगे मुगल आर्किटेक्चर और लिटरेचर के बारे में। ये पार्ट भी उतना ही इंपॉर्टेंट है कि उससे काफ़ी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो पहले मैंने सोचा था सिर्फ तीन video बनाऊं जिसमें तीनों पार्ट को कवर कर सकूं, फिर मैंने रियलाइज़ किया कि ये काफ़ी डिफिकल्ट होगा क्योंकि काफ़ी लंबे हैं एक एक टॉपिक, इसलिए मैंने इन्हें छोटे छोटे टॉपिक्स में बांट दिया है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग babur को इस चैप्टर में पढ़ लेते हैं। तो babur के बारे में मैंने पहले भी बताया कि ये फाउंडर ऑफ mughal empire हैं, और ये फाउंडर कैसे बने ये भी मैंने बताया कि इन्होंने फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में इब्राहिम लोदी को हराया था इन फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स एडी। ये बात मैं बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है और आपको बिल्कुल ही याद रखना है। ठीक है, फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स एडी में इब्राहिम लोदी को babur ने फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में हराकर मुगल डायनेस्टी की स्थापना की। तो चलिए babur के बारे में कुछ और फैक्ट जान जाते हैं। तो सबसे पहला फैक्ट है he brought gun powder to India. तो इसका मतलब क्या होता है कि इंडिया में इससे पहले किसी रूलर ने गन पाउडर का यूज़ लड़ाई में नहीं किया था, और babur ऐसे पहले थे जिन्होंने लड़ाई में गन पाउडर का यूज़ किया, तोपों का यूज़ किया, जिसके कारण इन्होंने जंग जीती। ठीक है, फिर एक और बैटल देख लेते हैं। फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन में बैटल हुआ बैटल ऑफ खनवा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटल है, और इसने इसमें babur ने हराया था राजपूत किंग राणा सांगा को, जो कि मेवाड़ के किंग थे, और ये काफ़ी ब्रेव किंग, इनकी ब्रेवरी के काफ़ी किस्से सुने हैं। मैंने भी अपने क्लास फाइव के हिंदी में एक पोएम पढ़ा था राणा सांगा की बहादुरी के बारे में, तो ये इनके काफ़ी किस्से हैं हमारे इतिहास में। तो फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन आपको याद रखना है, बैटल ऑफ खनवा, जिसमें babur ने डिफीट किया था राणा सांगा को। इसके बाद ही एक और फैक्ट आपको याद रखना है कि he wrote his autobiography, जिसका नाम था तुजुक ई बाबरी। ठीक है, एक चीज़ आप याद रख सकते हैं, जितने भी ऑटोग्राफी बायोग्राफी है वो तुजुक करके है। ठीक है, तुजुक ई बाबरी। बाद में हम देखेंगे कि एक और ऑटोबायोग्राफी लिखा जाएगा और वो होगा तुजुक ई जहांगीरी। ठीक है, तो टोटल दो मुगल एम्पायर्स ने ऑटोबायोग्राफी लिखी है। ठीक है, तो इस ये लिखा था इन्होंने टर्क में, लेकिन इसे फिर पर्शियन में किया था ट्रांसलेट, और किसने ट्रांसलेट किया था वो थे अब्दुल रहीम खाने खाना ने। ठीक है, और फिर इसका नाम पर्शियन में रखा था बाबरनामा। ठीक है, तो बाबरनामा और तुजुकी बाबरी दोनों एक ही बुक है, बस डिफरेंट लैंग्वेज में है। ठीक है, तो चलिए अब इनकी मौत की बात करते हैं। तो इनकी मौत हुई थी फिफ्टीन थर्टी एडी में और हुई थी आगरा में, लेकिन इनके जो टोम्ब है और इनका जो मकबरा है वो काबुल में है, ये आपको याद रखना है क्योंकि ये पूछा जाता है कि इनका टोम्ब कहाँ है। ठीक है, तो इनकी डेथ हुई थी आगरा में, लेकिन फिर इनका टोम्ब बनाया गया था काबुल में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। फिफ्टीन थर्टी एडी में एक छोटे से स्पैन के बाद ही, चार साल के बाद इनका एंड हो जाता है babur का रूल। तो चलिए babur के बारे में आपको इतना ही पढ़ना है, तो इस video को मैं यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। नेक्स्ट video से मैं स्टार्ट करूंगा humayun के रूल के बारे में, और humayun के रूल के बारे में हम के बाद पढ़ेंगे अफगान रूल, और फिर देखेंगे सेकंड पार्ट ऑफ मुगल्स को। तो अगर आपको video अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे video पे एक थम्स अप दें, एक लाइक करें, और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमें काफ़ी सपोर्ट मिलता है। Thank you for watching this video. Good bye.